हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गीता और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेरी आज की रेसिपी है जीरा आलू। जीरा आलू बहुत ही फटाफट बनने वाली रेसिपी है। जब घर में कोई सब्जी ना हो और आलू तो हमेशा रहते ही हैं, तो आलू से फटाफट जीरा आलू आप बना सकते हो। दोस्तों, इसको पराठे, पूरी, नान के साथ आप इसको ईजिली बनाकर खा सकते हो। तो दोस्तों, अगर आपको भी ज़ीरा आलू पसंद है और आप भी उसको बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को पूरा देखिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस रेड बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को, ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन के तौर पर मिल सके।
दोस्तों, सबसे पहले हमने सात आठ आलू को उबाल कर रख लिया है। अब ये आलू ठंडे हो गए हैं, मैंने इनको थोड़ी देर पहले उबाल कर रखा था। ये मीडियम साइज़ आलू हैं, आप कोई भी आलू ले सकते हैं और उनको उबाल कर रख सकते हैं। मसालों में हमने दो चम्मच जीरा लिया है, इस चम्मच से मैंने जीरा लिया है। ये मैंने अमचूर पाउडर लिया आधा चम्मच, जीरा पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, कसूरी मेथी ली है और ये थोड़ा सा गरम मसाला लिया है। ये हमने दो हरी मिर्च और अदरक का टुकड़ा काट कर ले लिया है। अब हम आलू को छीलकर उसके छोटे छोटे पीसेस काट सकते हैं, जैसे भी हमें पसंद है। दूसरी तरफ हम कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल रख के गरम कर लेते हैं। जैसे ही ऑयल हल्का सा गरम हो जाता है उसमें हम एक चुटकी हींग डाल देंगे। दोस्तों, किसी भी सब्जी में हम हींग इसलिए डालते हैं ताकि वो सब्जी डाइजेस्ट हो जाए। उसके बाद हम इसमें जीरा डाल देंगे, जो हमने जीरा लिया था, और इसको चलाते हुए भूनेंगे ताकि ये अच्छे से भुन जाए। जैसे ही हमारा जीरा भुन जाता है, हम इसमें जो हमने अदरक और हरी मिर्च काट कर रखी थी वो डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों में हम डालेंगे हल्दी, धनिया पाउडर और कसूरी मेथी। बस यही मसाले अभी हम डालेंगे इसमें और इसको अच्छे से चलाएंगे। इन मसालों को डालने से हमारे जो जीरा आलू हैं उनका कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। तो इसको दो मिनट तक भून लेंगे। जैसे ये दो मिनट हो जाती हैं इसको भूनते हुए हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें और इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लें। ये हमारी नमक मिक्स हो गई है। अब हम जो आलू काट के रखे हैं हम उन आलू को कढ़ाई में डालेंगे। ये देखिए, ये आलू हमने इस तरह से काट के रखे थे। आप जिस भी तरह के आपके पीसेस पसंद हो, छोटे बड़े, उसमें आप आलू काट सकते हैं। आलू डालने के बाद जो बचे हुए मसाले हैं, जैसे कि जीरा पाउडर और हमारा गरम मसाला और हमारा अमचूर पाउडर, वो तीनों हम डाल देंगे। ये चीज़ें हम बाद में डालेंगे। इनको भी अच्छे से मिला देंगे ताकि हमारे जो मसाले हैं वो आलू में अच्छे से कोट हो जाएं।
बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है इसको। दोस्तों, पूरे प्रोसेस में हमारा जो गैस फ्लेम है वो लो ही रहेगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, सारे मसाले आलू में अच्छे से कोट हो गए हैं, लेकिन अभी तक मसाले अंदर नहीं गए हैं आलू के, तो उसके लिए हम इसको दो मिनट के लिए कवर कर देंगे। दो ही मिनट कवर करेंगे, उससे हमारी सब्ज़ी एकदम कुक हो जाएगी अच्छे से। दो मिनट के बाद हम सब्ज़ी को थोड़ा चलाएंगे तो हमारे जीरा आलू तैयार हो गए हैं। बस अब गैस को बंद कर देते हैं हम। गैस को ऑफ करके अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया काट कर डाल लेंगे, उससे इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाएगी और ये देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। बस अब इसको हम सर्व कर लेते हैं किसी बाउल में। तो दोस्तों, तैयार है जीरा आलू। आप इसको पराठे से, पूरी से, जिससे मन करे सर्व कीजिए और आप इसको कभी भी बनाकर खा सकते हैं। ये झटपट बनने वाली एक रेसिपी है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Bye bye, take care.